हेलो बच्चा लोग, वेलकम टू क्रिप्टॉन ट्यूटोरियल्स। बच्चा जैसा आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा ना कि इस वीडियो में हम लोग Solution Of Differential Equation की बात करने वाले हैं और उस पर मैंने एक स्टैंडर्ड Differential equation ये ले रखा है, ठीक है। इसी के सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस करते करेंगे अपन। काफ़ी स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, जेई में आ भी चुका है एक बार ये। अब इसको अपन सॉल्व करेंगे एंड इसमें देखेंगे कि ये एक कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है या इनफाइनाइट कर्व को रिप्रेजेंट करेगा या कुछ finite number of curve को रिप्रेजेंट करेगा। इस चीज को अपन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक बने रहो एंड चीजों को अच्छे से सीखो। तो चलो स्टार्ट करते हैं फिर। सबसे पहले ये लिखा हुआ है f double dash x is equal to f dash x. ये एक अपना Differential equation हो गया। एफ एक्स कोई एक फंक्शन होगा, ठीक है, उस फंक्शन का के बारे में अपने को डिस्कस करना है। तो सबसे पहले जो एफ डबल डैश एक्स है बच्चा, उसको कैसे लिख सकते हो, d by d x of f dash of x. F dash of x को ही एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे तो f double dash of x आएगा, ठीक है। और जो Solution Of Differential Equation का तरीका होता है कि इसको कहीं ना कहीं अपन इंटीग्रेशन में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। जो अपना तरीका होता है Solution Of Differential Equation निकालने का, वही अपन टारगेट कर रहे हैं। तो उसके लिए मैंने एफ डबल डैश एक्स को ये चीज लिख दिया कि एफ डैश ऑफ एक्स को अगर एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे तो you will get f double dash of x, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए derivative of f dash of x लिखा है, तो d of f dash of x, f dash of x को नीचे लेके आइए, this is f dash of x is equal to d x हो गया। क्लियर है बच्चा? अब इसी को अपन दोनों तरफ इंटीग्रेट करने वाले हैं और ये वेरिएबल सेपरेबल हो चुका है। कैसे? क्योंकि कभी भी अगर ये लिखा हुआ है, मान लीजिए dx है और नीचे x आ गया बच्चा, तो इसके इंटीग्रेशन को क्या लिखते हैं अपन, एल एन एक्स लिखते हैं। अलग बात है x पॉजिटिव होना चाहिए, मॉड में लिखते थे अपन इसको, या फिर एल एन मॉड एक्स लिखिए। तो मतलब dx है तो नीचे x होना चाहिए। अगर कभी आपके पास आ गया dy अपॉन में y, तो इसको क्या लिखोगे, एल एन ऑफ वाई। तो उसी तरह से derivative of f dash of x, नीचे एफ डैश ऑफ एक्स आ गया, तो इसको क्या लिखोगे, l n of f dash of x. This is equal to integration of d x क्या होता है बच्चा, एक्स और plus c, where c is any constant, क्योंकि इंटीग्रेट कर रहे थे एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट तो चिपका हो गई, तो ये अपन ने लिख दिया। इसके बाद यहाँ पे अगर देखो नेक्स्ट स्टेप, देखो अब इसको नेक्स्ट स्टेप में क्या लिख सकते हैं अपन, तो f dash of x.
is equal to L N का बेस ई होता है अपना, तो this is e to the power x plus c. Clear हो गया। E to the power x plus c को लिख सकते हो बच्चों e to the power x into e to the power c लिख दिया। अब देखो c कोई कांस्टेंट है तो e to the power c भी एक क्या हो गया आपका, कोई ना कोई कांस्टेंट ही हो गया, तो इसको एक नया नाम दे देते हैं अपन k, तो this is k times e to the power x आ गया। अब जो नया इक्वेशन बना अपने पास बच्चा, that is f dash of x is equal to k times e to the power x. क्या अभी एफ एक्स आ गया अपना? अभी भी नहीं आया है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करोगे, एफ डैश ऑफ एक्स को आप क्या लिख सकते हो, डी एफ अपॉन में d x, this is equal to k times e to the power x. K is any constant, clear ना, क्योंकि सी कांस्टेंट था तो e to the power c भी एक कोई कांस्टेंट ही होगा, उसको नया नाम दिया है मैंने के। अब इसी को नेक्स्ट स्टेप में क्या लिख सकते हो, that is d f is equal to k e to the power x d x. अब वापस से दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दीजिए, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स जैसे एक्स लिखते हैं अपन, अब लिखा भी है मैंने पीछे कि integration of d x is equal to x, integration of d y आ गया कहीं तो क्या लिखोगे, y. Similarly integration of d f, this is f x, clear, is equal to k is any constant, integration से बाहर आ गया, integration of e to the power x is e to the power x, वापस से इंटीग्रेट कर रहे थे, एक नया कांस्टेंट मैंने सी वन चिपका दिया। तो फाइनली इसको सॉल्व करने के बाद कर्व क्या आया अपने पास, कर्व आया पूरा का पूरा f x is equal to k e to the power x plus c one where k and c one are constant. Clear है चीजें, के और सी वन दोनों आपका कहीं ना कहीं आर्बिट्री कांस्टेंट होगा, दोनों कांस्टेंट। उस चीज को समझते हैं, क्या ये जो मैंने फंक्शन फाइंड किया इस Differential equation को सॉल्व करके, क्या ये केवल एक कर्व को रिप्रेजेंट करेगा? नहीं करेगा, क्योंकि के और सी वन तो बदलता जाएगा। अगर बदलता जाएगा तो ये बहुत सारे कर्व को कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करेगा। तो क्या बोलेंगे अपन, इनफाइनाइट कर्व, इनफाइनाइट कर्व, जहां पे सी वन कुछ भी हो सकता है। मान लीजिए कि c one is equal to zero हो गया, तो एफ एक्स की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, k e to the power x. अब आप के को बदलते जाओ तो एफ एक्स क्या आ जाएगा, ये रिप्रेजेंट करेगा e to the power x को, one by two e to the power x को, ऐसे करके बहुत सारे कर्व को रिप्रेजेंट करेगा। सिमिलरली आप सी वन के बदले वन पुट कर दिया तो एफ एक्स की वैल्यू आ गई आपके पास k E to the power x plus one. अब फिर से आप के को बदलते जाइए तो बहुत सारा कर्व हो गया। अगर मान लीजिए आपका के जीरो हो गया बच्चा तो एफ एक्स क्या हो गया आपका सी वन, ये तो एक लाइन आ गया आपका y is equal to c one, मतलब एक लाइन होता है पैरेलल टू एक्स एक्सिस। तो आपको ये दिख गया होगा, ऐसा नहीं कि ये केवल एक्सपोनेंशियल फंक्शन को ही रिप्रेजेंट करेगा, ये एक लाइन को भी रिप्रेजेंट कर रहा है when k is equal to zero. जो स्टार्टिंग में मैंने ये आपको Differential equation दिया था, इसको अब अपन बोल सकते हैं कि ये infinite number of curve को रिप्रेजेंट करेगा। बहुत ही सिंपल सा मेथड है, बस बच्चा पहली बार इक्वेशन देखता है तो डर जाता है, उसको पता नहीं चलता है कि प्रोसीड कैसे करना है, तो ये इसका तरीका है बच्चा। तो बच्चों खत्म करते हैं इस वीडियो को यहाँ पे। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्रिप्टॉन ट्यूटोरियल चैनल का Instagram का लिंक, Facebook पेज का लिंक एंड Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा। Telegram चैनल पे हम लोग कंटिन्यूसली वहाँ पे क्विजेज, क्वेश्चंस वगैरह पोस्ट करते रहते हैं, वहाँ पे क्वेरी भी रिजॉल्व करता है, करते हैं हम लोग, तो आप वहाँ पे भी हम लोगों से कनेक्ट हो सकते हो। तो stay tuned on Krypton Tutorials. If you feel it useful then please like the video, subscribe the channel and hit the bell icon for instant notification. Thank you very much.